आप आए इसके दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं तीन आर्टिकल। इसमें से प्लास्टिक के खिलाफ जो ज़रूरी कदम उठाए गए हैं सरकार द्वारा, मतलब कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन करने की बातें हो रही हैं, तो इसके भी क्या मतलब कि सकारात्मक और नकारात्मक चीज़ जो भी है तो उसके बारे में ये डिस्कस करेंगे। काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। और दूसरा आर्टिकल अपना है धरती को बचाने होगा, मतलब कि जो अपना एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, जो ग्लोबल वार्मिंग की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, तो इससे संबंधित ये काफ़ी अच्छा आर्टिकल है। ये हमारे एनवायरनमेंट उसके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा आर्टिकल होगा। इसमें फैक्ट भी काफ़ी अच्छे अच्छे दिए हुए हैं। तीसरा आर्टिकल अपना हिंसा की संस्कृति और गांधी, मतलब कि गांधी के मूल्यों से जो जैसे पचासवीं जयंती मनाई जा रही है, तो उसमें से उनके जो आदर्शों को तो हम बाहरी रूप से एक्सेप्ट कर रहे हैं, लेकिन जो तो समाज में बढ़ती हुई हिंसा की प्रवृत्ति है तो उसको उससे कैसे संतुलन बनाने की ज़रूरत है, तो उससे यहाँ पास है तो ये आर्टिकल एक प्रकार से कंपेरिजन किया है, तो काफ़ी अच्छा आर्टिकल है, इसको इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं हम आज पहले आर्टिकल पे कि जो है तो सिंगल यूज़ प्लास्टिक से रिलेटेड है कि जैसे अभी हाल ही में जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक के लिए पीएम ने भी अपनी प्रतिबद्धता व्यक्त की है कि इसको लगभग दो अक्टूबर से एक प्रकार से बंद ही करने की बात की, इसके इस्तेमाल को पूरी तरह से बंद करने की बात की गई है। तो इस पे से आंकड़ों पर यदि ध्यान दिया जाए तो जो भारत की जो औसत व्यक्ति प्रति व्यक्ति जो यूज करता है प्रतिवर्ष, तो ग्यारह किलो प्लास्टिक का औसत प्लास्टिक वस्तुओं का उपयोग करता है, जबकि यही वैश्विक स्तर पर यदि देखा जाए तो ये औसत लगभग अट्ठाईस किलो प्रति व्यक्ति जो है तो प्रतिवर्ष प्लास्टिक का यूज़ करता है। तो यानी कि इस हिसाब से देखा जाए तो भारत की जो है तो प्रतिवर्ष खपत जो है प्लास्टिक की तो एक प्रकार से कम ही है कंपेयर देन वैश्विक उस पर। लेकिन इसके बाद भी यदि हम ये इसका उपयोग जो है प्लास्टिक का, तो ये काफ़ी चिंताजनक बात है, है ना। हमें निश्चित तौर पे इसके निस्तारण के लिए एक सही व्यवस्था की ज़रूरत है, जो कि अभी मतलब कि पूरी तरह से इसके बारे में यथोचित कदम इसका सब्स्टिट्यूशन नहीं प्राप्त हुआ है अभी, है। तो और आए दिन मतलब कि ये जो प्लास्टिक है तो हमारे प्रकार से दैनिक जीवन का एक बहुत ही बड़ा पूरे एक हिस्सा ही बन चुका है, तो इसलिए इसकी जगह पे ये इसके बहुत ही ज़्यादा दुष्परिणाम भी देखने को मिलते हैं, तो इसका एक सब्स्टिट्यूशन की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और जैसे पॉलीथीन वगैरह है तो इनके थैले में सामान वगैरह दे देना, या कि जैसे ये जो है तो सिंगल यूज प्लास्टिक के उपयोग को बहुत ज़्यादा बढ़ा देते हैं, है ना, ये दैनिक उपयोग में। तो इससे क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा जहरीले रसायन वगैरह स्रावित होते हैं, तो जो कि हमारे मानव स्वास्थ्य के साथ साथ प्रकृति के लिए भी बहुत ज़्यादा खतरनाक है। प्लास्टिक तो आज एक प्रकार से जल प्रदूषण को भी बहुत बड़ा, जल प्रदूषण के लिए भी एक बहुत ही बड़ी संकट पैदा कर रहा है, है ना, उसके लिए भी एक समस्या ही उत्पन्न करता है। तो इस वजह से जो है तो इस पर बढ़ती हमारी जो निर्भरता है, तो ये आगे जैसे कि प्लास्टिक की निर्भरता किस प्रकार से बढ़ रही है कि देखिए यदि कि आज प्लास्टिक हमारे दैनिक जीवन में किस प्रकार से प्रभावित करता है कि जैसे पानी पीने वाला बोतल है, है ना, या प्लास्टिक के चम्मच हो गया, टूथब्रश हो गया, है ना, थाली का कप गिलास, ये चीज़ें हैं तो पूरी तरह से एक प्रकार से प्लास्टिक पे ही पूरी तरह चीज़ें बन रही हैं। तो ये इनके लिए जो है तो कोई ज़्यादा अच्छा और जो है टिकाऊ उसकी जगह पे विकल्प नहीं सामने आ रहा है। आज पूरी लगभग जैसे पैकिंग से संबंधित वस्तुएँ भी हों तो पूरी तरह से इसमें प्लास्टिक का ही प्रयोग किया जाता है। खिलौने हो गए ना, तो प्लास्टिक की ज़्यादातर वस्तुएँ भी क्या होती है कि इसमें से ज़्यादातर है कि सिंगल एक बार प्रयोग करने के बाद फिर दोबारा दोबारा नेक्स्ट टाइम उस फेंक दी जाती हैं। तो जो कि काफ़ी ज़्यादा घातक सिद्ध होती हैं हमारे पर्यावरण के लिए और मानवीय स्वास्थ्य के लिए भी, हैं। और वो इकट्ठा होती रहती हैं जो कचरा है सिंगल प्लास्टिक फेंकने के बाद और वही जो है तो जब बरसात होती है तो उसी में से जो पानी के साथ ये बह कर के नदियों नालों में चली जाती है और वहीं जो है तो उसके साथ ही समुद्र में भी पहुँच जाती है। इस प्रकार जो है तो इसी कारण जैसे नदी नाले वगैरह होते हैं उनमें बहाव भी रुक जाता है ना, तो ये बाढ़ वगैरह इधर समस्या भी होती हैं। और वहीं जो है तो प्लास्टिक की जो वस्तुएँ हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा लंबे समय तक प्रकार से डिकम्पोज़ नहीं होती, हज़ारों वर्ष उसमें लग जाते हैं और वो समुद्र में ही पड़ी रहती हैं। इससे क्या होता है कि धीरे धीरे जो होते हैं इनसे ज़हरीले रसायन भी निकलते हैं जो कि जल को पूरी तरह से बहुत ही ज़्यादा प्रदूषित कर देते हैं। और साथ ही जैसे समुद्री जीव वगैरह हैं तो प्लास्टिक को खाने के रूप में मतलब कि ग्रहण कर लेते हैं और इससे उनके फेफड़े या श्वास नली वगैरह भी जिससे ख़राब हो जाती है और ये प्लास्टिक जो है तो फंस जाता है उनके अंदर। तो ये निश्चित तौर पे जीवों को भी काफ़ी प्रभावित करता है। उन्हीं जो पे जैसे मछली वही यदि ये आके घर पे इसका प्रयोग किया जाता है तो एक प्रकार से मानवीय स्वास्थ्य में प्लास्टिक अंदर प्रवेश ही कर जाता है। यदि यूनेस्को की एक रिपोर्ट को पे ध्यान दिया जाए तो यूनेस्को के अनुसार जो है तो दुनिया में प्लास्टिक के दुष्प्रभाव जो हैं तो उससे लगभग लगभग दस करोड़ समुद्री जीव जंतु प्रतिवर्ष मर रहे हैं। प्लास्टिक के इतना ज़्यादा दुष्प्रभाव हुआ है। तो प्लास्टिक की जो विघटन की प्रक्रिया तो लगभग चार सौ से ज़्यादा साल इसमें इसके डिकम्पोज़ होने में लग जाते हैं। तो इस दौरान जो है तो ज़हरीली गैसें वगैरह हैं, रसायन है तो ये ज़्यादा एक प्रकार से फैल जाती हैं बहुत ही ज़्यादा तीव्रता के साथ। इससे जो है तो जल को संदूषित करता ही है, भूमि भी काफ़ी बंजर हो जाती है प्लास्टिक के इससे रसायनों से। तो ये प्लास्टिक के जो कचरा है तो इसका सही निस्तारा निस्तारित करने के बजाय कुछ लोग क्या करते हैं कि इसे जला भी देते हैं। तो इससे जो है तो बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूशन भी फैलता है सारे, है ना। लेकिन इसमें क्या है कि जैसे कि इसके घता घातक रसायन हैं तो ये जो है तो पर्यावरण में मिल जाते हैं और हवा हवा में मिल कर के जो है तो पूरी तरह से वायु प्रदूषण का भी एक वो ज़रिया बन जाते हैं। तो प्लास्टिक जो है तो वही जब वायु प्रदूषण होता है तो साँस के ज़रिए तो विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ भी इससे पैदा होती हैं। क्योंकि जो प्लास्टिक का उपयोग है तो दैनिक जीवन में बहुत ही ज़्यादा बढ़ रहा है और तो उसका दुष्प्रभाव भी उसके साथ साथ तीव्रता के साथ बढ़ रहा है ना। ये भी कहा जाता है कि जैसे कि मानव अपने पूरे जीवन में सबसे ज़्यादा प्लास्टिक से ही घिरा रहता है और उसी का सबसे ज़्यादा उपयोग भी करता है। तो जिन वस्तुओं की हमें आवश्यकता दैनिक जीवन में है तो उन सभी में लगभग प्लास्टिक प्रकार से ज़हर ज़हर घोल देता है। तो इसके चलते क्या होता है कि बहुत सी विभिन्न प्रकार की बीमारियाँ भी उत्पन्न हो रही हैं। तो साथ ही इसके मानव स्वास्थ्य के साथ साथ ही इसमें से जो पशु पक्षी हैं, वातावरण है, इसको भी जो है तो जो प्लास्टिक है बहुत ही भयानक तरीके से नुकसान पहुँचा रही है।
तो जो प्लास्टिक के दुष्प्रभाव हैं तो उनको रोकने के लिए जो है तो भी मतलब कि बहुत ही ज़्यादा इनिशिएटिव लिए जा सकते हैं। जैसे कि इन वस्तु प्लास्टिक से बनी वस्तु तो उनके बहिष्कार की बहुत ज़्यादा बहिष्कार कर दिया जाता है ना, उनके बहिष्कार की भी आवश्यकता है। हालाँकि दुनिया के बहुत से ऐसे देश हैं जो कि ये दिशा में कदम उठा भी रहे हैं और ऐसा मतलब वहाँ पर शुरू भी हो गया है। उदाहरण के लिए देखा जाए तो लोग प्लास्टिक से बने जैसे टूथब्रश वगैरह है तो इनके इस्तेमाल पर भी इस्तेमाल करना भी छोड़ रहे हैं ना। तो एक अच्छा इनिशिएटिव हो सकता है जैसे बहिष्कार के लिए। वहीं जो है तो पीने के पानी के लिए भी प्लास्टिक के बजाय लगभग स्टील की बोतलों का भी इस्तेमाल किया जाए। और कई लोग तो इस इसका प्रयोग भी जैसे कि इस्तेमाल योग्य जो प्लास्टिक है तो उसके बैग और बोतल को तब तक प्रयोग करते हैं जब तक वो पूरी तरह से ख़राब नहीं हो जाता है। तो ये भी एक प्रकार से इस दिशा में इसको बहुत हद तक कम करने में सहायक होगा। इसी तरह से जैसे प्लास्टिक से बनी कुछ वस्तुएँ हैं तो उनके इस्तेमाल से भी बचा जा सकता है, जिनका एक बार सिंगल यूज़ प्लास्टिक वगैरह हैं जिनसे यदि उनके प्रयोग से भी बचा जाए तो इससे भी काफ़ी ज़्यादा मतलब कि राहत मिल सकती है। और ये एक अच्छी बात भी सकारात्मक परिणाम ये भी है देखने को मिला जैसे प्लास्टिक का दुष्प्रभाव है तो इसका प्रचार प्रसार हालाँकि काफ़ी इसके दुष्प्रभाव को प्रति लोगों में मतलब जागरूकता भी फैलाने का प्रयास शुरू हो गया है। लेकिन आवश्यकता इस चीज़ की भी है कि प्लास्टिक जो है तो उन वस्तुओं के प्लास्टिक की जो है तो उसके विकल्प भी तलाशे जाने की अत्यावश्यक ज़रूरत है, जिनका इस्तेमाल जो है तो बड़े पैमाने पर होता है। कुछ वस्तुओं के विकल्प तो उपलब्ध हैं लेकिन आसानी से उपलब्ध हो सकते हैं, लेकिन प्लास्टिक की जो सभी वस्तु हैं उनका विकल्प खोजने में काफ़ी समय लगता लग सकता है। जब तक ऐसा नहीं हो रहा है तब तक तो हम लोगों को ये यथासंभव जो है तो प्लास्टिक वस्तुओं के इस्तेमाल से बचने की ज़रूरत है। प्लास्टिक जो है तो उसके नुकसान से भी मतलब कि लगभग जन जागरूकता और लोगों को, छात्रों को भी स्कूलों में भी इससे मतलब कि प्रचार प्रसार करके इसके दुष्परिणामों को बता करके लोग लोगों को जागरूक काफ़ी पैमाने पे किया जा सकता है है ना। और प्लास्टिक के उचित निस्तारण के तरीके भी खोजने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। हालाँकि इस दिशा में जो प्रोफेसर सी राजगोपालन वासुदेवन का एक उन्होंने बहुत अच्छी तकनीक डेवलप की थी इससे निजात पाने के लिए कि उन्होंने जो सलूशन निकाला था कि जैसे प्लास्टिक है तो ये जो वेस्टेज इसका होता है तो इसके ज़रिए क्या है कि सड़क बना दी जाए। तो सड़क बनाने की तकनीक बहुत ही ज़्यादा कारगर साबित हो सकती है इसको मतलब कि इसके वेस्ट को कम करने के लिए। और इससे एक इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफ़ी मतलब कि कम खपत पे तैयार हो जाएगा तो वो भी एक प्रकार से बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव हो सकता है है ना। तो हालाँकि ये जैसे मजबूत सड़क बनाने इसका बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है और इसके लिए भी मतलब काफ़ी इस तकनीक को एप्रिशिएट भी किया गया है। कई देशों ने तो इस तकनीक को अपनाना भी शुरू कर दिया है। उदाहरण के लिए जैसे कह सकते हैं ब्रिटेन और नीदरलैंड है है ना। तो इससे क्या है कि निजात पाने के लिए कुछ देशों में प्लास्टिक बैग पर भी आंशिक और कुछ देशों पूरी तरह से प्रतिबंध भी लगा दिया है। तो यानी कि प्लास्टिक की रोकने की दिशा में काफ़ी कारगर कदम उठाए भी जा रहे हैं। कुछ देश तो ऐसे प्लास्टिक की खोज के प्रयासों को भी बढ़ावा दे रहे हैं जिनका क्षरण मतलब बहुत जल्दी से वो डिकम्पोज होते हैं, जो इस प्रक्रिया में लगभग जल, ज़मीन या हवा को भी नुकसान नहीं पहुँचाते हैं। इन्वायरमेंट इको फ्रेंडली प्लास्टिक कह सकते हैं इसको। जब तक ऐसा प्लास्टिक नहीं मिल रहा है तब तक जो है तो सिंगल यूज़ प्लास्टिक का उपयोग बंद करके हम न केवल पर्यावरण की रक्षा करने में मददगार बनेंगे बल्कि स्वस्थ समाज की दिशा में भी आगे बढ़ सक बढ़ेंगे। तो प्लास्टिक को इस प्रकार से प्लास्टिक की जो समस्या है तो उससे इस प्रकार से निजात पाई जा सकती है। तो इस आर्टिकल पे चल नेक्स्ट नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं, जो कि महात्मा गांधी की जैसे एक सौ पचासवीं जन्मशती हम मना रहे हैं तो इन प्रकार गोष्ठियाँ और मतलब इसमें गांधी जी के दर्शन और उसके बारे में पूरी तरह से अहिंसा की बातें भी हो रही हैं। तो समाज में जो अहिंसा की चीज़ें मतलब गांधी जी के दर्शन से पढ़ाई तो जा रही हैं, लेकिन जो समाज में इसको मूर्त रूप जैसे कि ये वर्तमान में यदि बहुत से ऐसे उदाहरण भी देखने को मिल सकते हैं कि कुछ ऐसी घटना देखने में जैसे इसमें आक्रामकता और हिंसा की जो संस्कृति है तो समाज में एक प्रकार से मूर्त रूप लेती नज़र आ रही है ना। तो मतलब जैसे कुछ महीने में उदाहरण देखा जाए कि पिछले महीनों में कि जैसे बच्चा चोरी की समस्या है, गौ हत्या के संदेह महाराष्ट्र, त्रिपुरा और गुजरात, छत्तीसगढ़, यूपी जैसे देशों राज्यों में या कर्नाटक, तेलंगाना, तमिलनाडु में भी इस तरह की घटनाएँ आए दिन सुनने को मिलती रहती हैं। इसमें लगभग लगभग बाईस लोगों को भीड़ के द्वारा हिंसा में मार दिया गया है ना। तो जहाँ हम गांधी जी की अहिंसा और एक सौ पचासवीं जयंती मना रहे हैं तो उसी उसकी विपरीत यहाँ पर जो है समाज में घोर हिंसात्मक प्रवृत्ति देखने को मिल रही है ना। तो इस तरह से जो हिंसा है तो समाज में एक प्रकार से विभाजनकारी सिद्ध हो रही है। विभाजन की जो है तो प्रवृत्ति बहुत तीव्रता के साथ बढ़ रही है। कभी जैसे कि डायन के नाम पर भी या बच्चा चोरी के नाम पर भी है ना लोगों को मार दिया जाता है। वहीं गौ हत्या के संदेह पर ही लोगों को मार दिया जाता है। जादू टोना के संदेह से या कारण लोगों को मारा पीटा जाता है। तो इस तरह से जो हो तो ये एक प्रकार से समाज में हिंसा की जो संस्कृति है उसको वैध मान्यता प्रदान करते हुए दिखाई देता है। इन घटनाओं के मद्देनज़र ये भी कहा जा सकता है कि अब देश में जो है तो अहिंसा के मतलब कि गांधी जी ने जो अहिंसा के पाठ पढ़ा पढ़ाया था तो उनकी जो संदेशों का ख्याल बिल्कुल भी नहीं रखा जा रहा है है ना। समस्या की बात तो ये है कि अनेक संस्था जो है तो उनकी कार्यप्रणाली लगभग कार्यप्रणालियों ने जनता के लिए सम्मुख विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के प्रति भी अविश्वास की स्थिति से उत्पन्न कर दी है। इसकी जो हिंसा उत्पन्न हो रही है इसका एक बड़ा बड़ा कारण ये भी हो सकता है कि आज जो है तो नागरिक किसी को भी अपराधी मानने, उसे दंडित दंडित करने के लिए एक प्रकार से स्वयं को ही सक्षम मानने लगा है ना। तो और आश्चर्य की बात तो ये भी है कि इन घटनाओं में लगभग शिकार होने वाले जो सभी लोग हैं तो शोषित हैं, है ना, असहाय निम्न वर्ग से बिलोंग करते हैं, गरीब तबके के हैं, जिनके साथ इस प्रकार की घटनाएँ हिंसात्मक हो रही हैं। तो ये घटनाएँ जो हैं तो हमें सोचने को ये मजबूर करती हैं कि क्या हमें हिंसा के आक्रामक होने की जो शिक्षा है ये जन्म से दी जाती है क्या, या ऐसी घटनाओं के होने पर महात्मा गांधी को याद आना स्वाभाविक है। निश्चित तौर पे कि जहाँ पास गांधी जी का अहिंसा अहिंसावादी होना, वहीं यहाँ एक प्रकार से जो हमारे समाज का हिंसात्मक प्रवृत्ति है तो निश्चित तौर पे यहाँ पास एक प्रकार से विपरीत स्वभाव देखने को मिल रहा है।
जहाँ गांधी जी ये तो अहिंसा को एक जीवन मूल्य के रूप में अपने व्यक्तित्व का एक हिस्सा बनाते हैं, तो वहीं बल्कि जो स्वाधीनता संघर्ष में एक साथ ही उन्होंने इसको स्वाधीनता संघर्ष में अहिंसा को एक हथियार के रूप में भी प्रयोग किया था ना। लेकिन जो तो सांप्रदायिक घटनाएँ होने पर हिंसक लोगों के बीच जो है तो अकेले खड़े हो जाना भी गांधी जी का एक शक्तिशाली बनाता था। लेकिन हम ऐसा यहाँ पास नहीं कर पा रहे हैं कि आखिर क्या कारण हो सकता है ना। इन घटनाओं में तो जो इस प्रकार से वृद्धि हो, हो रही हैं तो हमारे भीतर एक प्रकार से मानवीय मूल्यों के अभाव को प्रदर्शित करती हैं ना, कि निश्चित तौर पे जो है तो लोगों में मानवीय मूल्यों की कमी सी में कमी सी हो गई है, इसीलिए इस प्रकार की हिंसात्मक प्रवृत्तियाँ बढ़ती जा रही हैं। असल में जो है तो हिंसा और कायरता का जो दूसरा रूप ही है, जिसका परिचय लगभग हम हम लोग सदैव हो देते रहे हैं। लेकिन एक तार्किक और निडर साहसी और मानवीय मूल्यों में जो है तो विश्वास करने वाले जो व्यक्ति है तो कभी भी हिंसा का प्रयोग नहीं करेगा निश्चित तौर पे ना। और संभवतः जो है गांधी जी इसीलिए अहिंसावादी थे ना, क्योंकि वो एक तार्किक और निडर तथा साहसी मानवीय मूल्यों से सुसज्जित व्यक्ति थे। ऐसे अवसरों पर जो है तो पुलिस या शासन की भूमिका भी यहाँ पर जो है तो राजनीतिक हस्तक्षेप ये भी जो है तो कई सवाल खड़े कर देते हैं ना। जैसे हाल ही में जैसे एक सर्वे में ये बात सामने आई कि देश के जो अधिकतर युवा हैं तो वो गांधी को अपना प्रेरणा स्रोत मानते हैं। लेकिन आश्चर्य की बात तो यहाँ पास है कि जहाँ पास एक प्रकार से पश्चिमी संस्कृति से ये नौजवान पूरी तरह से पश्चिमी जीवन शैली को आत्मसात कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ गांधी को अपना आदर्श बताने में भी बिल्कुल भी नहीं हिचकते हैं। लेकिन सही मायने में वे गांधी के रास्ते पर हैं नहीं। अगर ये पीढ़ी वास्तव में गांधी को अपना आदर्श मानती तो हिंसा को अपने व्यक्तित्व में कैसे उतारती, है ना। हिंसा को तो अपने व्यक्तित्व में नहीं उतारना चाहिए था, नहीं बनाती। लेकिन भारत के जो नौ नौजवान हैं वो गांधी के आदर्शों और सिद्धांतों के विपरीत हिंसा, आक्रामकता और व्यक्ति केंद्रित विचारों का समर्थन करते हैं। लेकिन गांधी को अपना आदर्श वे इसलिए बताते हैं ताकि एक प्रकार से ब्रांड के तौर पर इसका जो है तो दूसरों पर एक प्रकार से अच्छा प्रभाव पड़ता है। तो इसलिए इसको एक प्रकार से कह सकते हैं कि दिखावे के लिए बताया जा रहा है राइटर के हिसाब से। वही आज जो है तो विभिन्न प्रकार की घटनाएँ इस तरह की बहुत ही ज़्यादा समाचारों में देखने को मिलती है। जैसे कि आज हम क्रोध, भय, अनिश्चितता के एक प्रकार से भंवर में फंस चुके हैं ना। जहाँ विद्यार्थी के सामने रोज़गार मिलने की अनिश्चितताएँ हैं तो वहीं वंचित वर्ग के सामने संसाधन तक पहुँचने की अनिश्चितता है। निर्धन वर्ग के सामने जो शिक्षा है, स्वास्थ्य है, उनकी जैसी बुनियादी सुविधाओं का संकट खड़ा हो गया, तो वहीं महिला वर्ग के सामने जो है तो एक पुरुष समाज में समानता, स्वतंत्रता और सुरक्षा पाने की अनिश्चितता है। अल्पसंख्यक अल्पसंख्यक समूह के सामने जो है तो नागरिकता छिन जाने का भय देखने को मिल रहा है। तो इन सब का नतीजा भी यह हुआ है कि जैसे मनुष्य में क्रोध है, आक्रामकता है, बहुत ही ज़्यादा बढ़ता बढ़ उसकी प्रवृत्ति बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इसीलिए जो है तो भीड़ कानूनों को हाथ में ले रही है। वही घर में घुस कर के लोगों को विपरीत विचारधारा सोच के लोग जो हैं तो उनको भी मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है। सांप्रदायिकता फैलाना, सोशल मीडिया पर आधी अधूरी जानकारी फैलाकर किसी को बदनाम करने की जैसी प्रवृत्ति जो है तो आए दिन बहुत ही ज़्यादा तीव्रता के साथ बढ़ रही हैं। जो समाज में व्यक्तिवादी मूल्य इतना हावी हो गया है कि जो सामूहिकता की जो समाप्ति है उसकी भी घोषणा की जाने लगी है ना।
वहीं गांधी जी कहते थे कि अगर आप बदलाव देखना चाहते हैं तो पहले अपने आप को बदलिए ना। हमें सभी के लिए प्यार और दया की भावना रखनी चाहिए। करने से ही हमारे जीवन में अद्भुत बदलाव आए, ऐसा करने से ही अद्भुत जीवन में कुछ बदलाव अच्छे आएंगे। अगर हमें दुनिया में प्यार और दया देखनी है तो पहले हमें अपने आप को प्यार दया से भरना होगा ना। इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता निश्चित तौर पर कि जब मनुष्य मैं के स्थान पर हमको महत्व देता है तभी समाज और राष्ट्र जो है तो विकास के मार्ग पर आगे बढ़ता है। गांधी जी जहाँ सत्य की शक्ति पर बल देते हैं, वहीं आज जो है तो पोस्ट ट्रुथ युग एक प्रकार से उत्तर सत्य समाज में झूठ की ताकत हावी होती जा रही है। यानी कि जो है तो वर्तमान समाज जो है तो गांधी जी से कंपेरिजन किया तो एक प्रकार से उनके जो आदर्श, उनके दर्शन थे उसके एकदम विपरीत देखने को यहाँ पास देखने को मिल रहा है। यहाँ पास झूठ जो है तो इतनी तीव्रता के साथ फैल रहा है कि जैसे ये झूठ को भी इतना तीव्रता के साथ फैलाया जा रहा है कि वो सच लगने लगती है ना। तो इसलिए इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि जो वैश्वीकरण की प्रक्रिया है और पूंजीवाद उसके विस्तार ने जो है तो विकासशील देशों में जो मुख्य रूप से राज्य को उसके कल्याणकारी दायित्वों से पृथक किया है। और ये पृथक्करण जो है तो विकास और लोकतंत्र दोनों के लिए एक महत्वपूर्ण चुनौती भी है। आवश्यकता इस बात की भी है कि जो अनिश्चितता की शिकार जो पीढ़ी है तो वो गांधी द्वारा प्रस्तुत आत्मबल का मूल्य समझाए या उनको समझाया जाए। और वही गांधी जहाँ कहते थे कि व्यक्ति अक्सर वह बन जाता है जो वह होने में यकीन करता है। अगर मैं खुद खुद से ये कहूँ कि मैं ये चीज़ नहीं कर सकता हूँ तो यह निश्चित तौर पे यह है कि मैं वो नहीं कर पाऊँगा शायद तक है, और उसे करने में मैं असमर्थ भी हो जाऊँगा। इसके विपरीत अगर मैं यह यकीन करूँ कि मैं ये कर सकता हूँ तो निश्चित तौर पे मैं उस चीज़ को करने में एक प्रकार से अपने आप को सक्षम पाऊँगा। गांधी जी को गांधी को जो यहाँ समाज विज्ञान में न केवल स्थापित करने की आवश्यकता है बल्कि उन्हें एक सक्रिय समाज वैज्ञानिक के रूप में और पढ़ाए जाने की भी आवश्यकता है। केवल उनकी जन्मशती मनाने से या गोष्ठियाँ मनाने से जो है तो सभ्य और कल्याणकारी लोकतांत्रिक समाज की स्थापना करना संभव नहीं है, बल्कि उनके दर्शन की और उनके व्यक्तित्व का जो हिस्सा बनाने के प्रयास करने की ज़रूरत है, तभी हम जो है तो वास्तविक लोकतंत्र को मूर्त रूप दे सकेंगे। तो चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये आर्टिकल है जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड है। जैसे कभी विश्व के एक सौ तिरसठ देश के लगभग चालीस लाख लोग जो हैं तो जलवायु संकट को लेकर के एक प्रकार से सड़कों पर उतरे थे। तो इसी में जो संयुक्त राष्ट्र का युवा जलवायु शिखर सम्मेलन से पहले जो है तो प्रदर्शनकारी जो है तो जलवायु संकट से निपटने के लिए काफ़ी कदम उठाने, कठोर कदम उठाने की मांग कर रहे थे ना। तो ये जो बढ़ता तापमान है तो जलवायु जिससे तेज़ी से बदल भी रही है, तो ये जो तो एक प्रकार से हमारे पृथ्वी के अस्तित्व के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरा बनता जा रहा है। और वहीं कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में भी दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। जहाँ वैज्ञानिकों ने पाँच करोड़ साल पहले के जो वार्मिंग मॉडल के अध्ययन के बाद भविष्यवाणी भी की है। हाँ, अमेरिका के मिशिगन विश्वविद्यालय और एरिजोना विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने जहाँ बढ़ते वैश्विक तापमान के अध्ययन के लिए पहली बार जो है तो सफलतापूर्वक जलवायु मॉडल का उपयोग किया है, जो कि धरती के प्रारंभिक अवधि के वैश्विक तापमान से लगभग मिलता जुलता है, जिसे भविष्य की पृथ्वी की जलवायु के सदृश ही माना जाता है।
वैज्ञानिकों के एक समूह ने लगभग दुनिया के ये चेतावनी भी देते हुए कहा है कि अब धरती है तो उसको बचाने के लिए बहुत कम ही समय रह गया है। अगर इस पर बहुत ही ज़्यादा तीव्रता के साथ मतलब कि कुछ यथोचित कदम नहीं उठाए गए तो निश्चित तौर पे पृथ्वी को बहुत ही ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ेगा। हाल ही में जो है दुनिया के लगभग एक सौ चौरासी देशों के लगभग पंद्रह हज़ार वैज्ञानिकों ने बायोसाइंस जर्नल के लेख world scientist warning to humanity या सेकंड नोटिस पर भी ये दस्तखत किए थे, जो कि धरती को लेकर अब तक का सबसे बड़ा इसको सम्मेलन कहा जा सकता है। तो ये वैश्विक समस्या जो बन रही है, तो जो जैसे वैज्ञानिकों के मुताबिक जो पृथ्वी से जुड़ी कई चुनौतियों जैसे पेड़ों की कटाई हो गई है ना, पेड़ों की कटाई है, ओजोन परत का छिद्र है ना, मौसमी बदलाव तीव्रता के साथ जो हो रहे हैं आए दिन, तो इनके बारे में भी 25 वर्ष पहले ही चेतावनी वैज्ञानिकों ने दे दी थी। आज जब इन चुनौतियों पर अध्ययन किया गया तो पता चला कि हालात और भी ज़्यादा बदतर हो चुके हैं। ताज़ा पानी, जो ताज़ा पानी है तो उसमें भी लगभग छब्बीस फीसदी की गिरावट आई है ना, जो कि आगे मानवीय संकट के लिए एक प्रकार से अस्तित्व का ही संकट खड़ा कर रहा है। वहीं तीस करोड़ एकड़ जंगली जंग, जंगल है तो उनको अभी पूरी तरह से सफाया किया जा चुका है। तो इन ढाई दशकों में लगभग लगभग जो है तो स्तनधारी जीव हैं, पक्षी हैं, आदि में भी लगभग उनतीस फीसदी की गिरावट देखने को मिली है, जो कि एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा भयावह समस्या को जन्म दे सकता है। विकासशील देशों की इस अध्ययन रिपोर्ट जो 2010 और 2030 में जो है तो एक सौ चौरासी देश जो है उन पर भी जलवायु परिवर्तन के आर्थिक असर का आकलन जब किया गया तो जलवायु परिवर्तन के कारण जो है तो वैश्विक जीडीपी में लगभग लगभग हर साल वन पॉइंट सिक्स फीसदी की यानी कि लगभग बारह सौ खरब डॉलर की कमी हो रही है ना, जो कि बहुत ज़्यादा है। हाँ, अगर जलवायु संकट के कारण जो है धरती का तापमान इसी तरह यदि बढ़ता रहा तो 2030 तक यह कमी जो लगभग है तो थ्री पॉइंट टू फीसदी हो जाएगी, यानी बढ़ वन पॉइंट सिक्स से थ्री पॉइंट टू फीसदी तक बढ़ जाएगी और इक्कीस सौ तक आने आते आते लगभग जो है तो ये आंकड़े हैं तो दस फीसदी तक हो जाने की आसार भी व्यक्त किए गए हैं यहाँ पास है ना। तो कि जलवायु संकट से लड़ते हुए कम कार्बन पैदा करने वाली जो अर्थव्यवस्था है यदि उसको यदि हम खड़ा करने की बात की जाए तो वैश्विक जीडीपी का लगभग मात्र आधा फीसदी ही खर्च होगा। यहाँ पास यहाँ पास यदि हम जो इसकी समस्याएँ बढ़ती जा रही हैं तो यदि इसकी हम मतलब इसे रोकने के लिए यदि कदम उठाया जाए तो वैश्विक जीडीपी का मात्र आधा फीसदी लगेगा, लेकिन इस दिशा पे नहीं प्रयास किया जा रहा है ना। जलवायु संकट का जो सबसे ज़्यादा असर तो निश्चित तौर पे गरीब देश ही भुगतेंगे और 2030 तक तो विकासशील देशों की जो जीडीपी है उसमें लगभग ग्यारह फीसदी की कमी भी आ सकती है इसी जलवायु संकट की वजह से। एक अनुमान के मुताबिक ये भी देखा गया कि जो धरती का तापमान है उसमें एक डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी हो जाती है तो कृषि की पैदावार में लगभग लगभग दस परसेंट की गिरावट आ जाती है, जो कि एक प्रकार से कह सकते कितना ज़्यादा एक प्रकार से कृषि जो है तो डायरेक्ट जलवायु परिवर्तन से किस प्रकार से प्रभावित होती है यहाँ पर से देखने को मिल सकता है। ये यदि यदि हम बांग्लादेश का उदाहरण ले लिया जाए तो वहाँ पर जो है तो कृषि का पैदावार लगभग चालीस लाख टन की कमी आ जाएगी यदि इस प्रकार से एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर वैश्विक तापमान बढ़ जाता है तो। तो हर साल जो है तो पृथ्वी पर जल और खनिज जो है सहित प्राकृतिक संसाधन उनका भी तीव्रता के साथ जो दोहन हो रहा है, जंगल पूरे जंगल साफ सफाई सफाया हो रहे हैं, तो पीने लायक जो पानी है तो उसकी भी कमी हो रही है। लिहाजा विभिन्न प्रकार के जो संकट देखने को मिल रहे हैं कि भूकंप है, सूखा है, बाढ़ है, प्राकृतिक आपदाएँ जो है तो इनकी भी तीव्रता काफ़ी बढ़ती जा रही है। किसी भी एक देश में यदि छोड़े जाने वाले जो कार्बन डाइऑक्साइड है तो ये जो है तो पूरे वातावरण को वातावरण में घुल जाती है और एक स्थान पर जो है तो यदि देखा जाए कि एक स्थान पर यदि समुद्र में भी छोड़ा जाए, छोड़ा गया कचरा है तो लगभग दूसरे छोर पर पहुँच जाता है। तो इसलिए जो है तो उत्सर्जन प्रदूषण का स्तर जो है तो स्थानीय नहीं बल्कि एक प्रकार से विश्वव्यापी प्रदूषण की समस्या बन जाता है ना। कि तो कोई देश सोचे कि सी ओ टू का उत्सर्जन वहाँ पास ही बस हो रही जो कि वैश्विक स्तर पर नहीं होगा, तो ये जो है तो सी ओ टू वगैरह है या कोई भी कचरा प्रदूषण प्रदूषण से रिलेटेड चीज़ है तो ये एक प्रकार से विश्वव्यापी होते हैं कि विश्व को, समूचे विश्व को ये प्रभावित करता है। और ये जैव विविधता का नुकसान हो रहा है तो भूरक्षण के कारण जो है भविष्य में मौसम में तेज़ बदलाव भी इससे आ सकते हैं। इसी तरह जैसे ग्रीनलैंड में बर्फ़ पिघल रही है तो समुद्र के सतह पर छः मीटर की वृद्धि वृद्धि भी उससे भी भारी आर्थिक सामाजिक नुकसान देखने को मिल सकते हैं। निश्चित तौर पे अभी यहाँ पास पृथ्वी जो है तो उस युग में प्रवेश कर चुकी है जहाँ पास आदमी अब आदमी नाम की प्रजाति जो सर्वाधिक महत्वपूर्ण पर्यावरणीय शक्ति है। यानी कि अब इसको जो है तो हम यदि अपनी मनुष्य द्वारा ही अपनी इच्छा शक्ति से इस पर हम नियंत्रण किया जा सकता है, इसके दुष्परिणामों को रोका जा सकता है, बाकी अब कोई ज़्यादा विकल्प नहीं है ना। वहीं जो है तो धरती का तापमान भी दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। तो निश्चित तौर पर यदि इसी तरह की स्थिति बनी रहे तो आगे आने वाले समय में एक प्रकार से प्रलय का दृश्य भी देखने को मिल सकता है और एक प्रकार से खतरनाक वातावरण वातावरण भी परिवर्तित हो सकता है। भारत सहित पूरी दुनिया का तापमान लगभग छः डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा यदि इसी तरह की स्थिति रही। और वही पेट्रोलियम पदार्थों का कोई ज़्यादा वैकल्पिक ईंधन भी ढूँढने में हम एक प्रकार से विश्व विफल ही रहा है। सरकारी इन हालात के लिए जिम्मेदार निश्चित तौर पे सरकार ही है, है ना। एक अभी हाल ही में जो P W C Price Water Coopers के अर्थशास्त्रियों ने एक रिपोर्ट में चेतावनी भी दी है कि जो वर्ष 2100 तक वैश्विक औसत तापमान को जो है तो दो डिग्री सेल्सियस तक के अंदर रखना तो असंभव हो गया है, जो टारगेट रखा गया था, है ना, तो उसको तो नहीं नियंत्रित किया जा सकता है। इसलिए इसके घातक नतीजे अब सारी दुनिया को भोगने होंगे। अब सवाल ये भी उठता है कि जो जलवायु संकट है उससे निपटने के लिए क्या किया जाए। क्या हम जलवायु बदलाव के विनाशकारी प्रभावों का समापन या प्रबंधन कर सकते हैं, जबकि लगातार ये जो बढ़ती वैश्विक आबादी है ना, अपनी निरंतर विस्तारवादी इच्छा है, लालच है, भूख है, इनको संतुष्ट करने के लिए तो विश्व के सीमित संसाधनों पर भी बहुत ही ज़्यादा दबाव बढ़ता जा रहा है। तो इस पर लगाम कैसे लगाई जा सकती है, गंभीर सवाल ही खड़ा होता है यहाँ पास है। जैसे विकास के प्रचलित मॉडल पर यदि चला जाए तो हम इसका समाधान तो नहीं खोज सकते हैं, क्योंकि प्राचीन विकास का जो प्रचलित मॉडल चल रहा है तो उसी की वजह से तो ये समस्याएं देखने को मिल रही हैं। और इस संकट का जो अनुमान है तो हम निश्चित तौर पर यदि समाधान के तौर पर देखा जाए तो महात्मा गांधी ने इस चीज़ को पहले ही चेतावनी मतलब कि दिया था। उन्होंने चेतावनी दी कि यदि आधुनिक सभ्यता प्रकृति का ध्यान नहीं रखती है और मनुष्य प्रकृति के साथ तालमेल बनाकर नहीं रहते हैं तो निश्चित तौर पे अपनी यानी कि एक विभिन्न भारी संकट का सामना करना पड़ सकता है। हमें अपनी इच्छाओं को घटाने के लिए तैयार यदि नहीं होते हैं तो निश्चित तौर पर अनेक प्रकार के सामाजिक और राजनीतिक उथल पुथल या पारिस्थितिकी विनाश और मानव समाज के लिए अन्य दुर्भाग्यपूर्ण स्थितियाँ भी जन्म लेंगी, है ना।
तो इस प्रकार की समस्याओं और असीमित उपभोक्तावादी प्रवृत्ति, अन्य मूल्यों के प्रति आलस्यपूर्ण उदासीनता मानवता को शांति की ओर बढ़ने में मदद नहीं करेगी, है ना। तो ये विभिन्न प्रकार की जो विनाश है, खाद्य और ऊर्जा संकट है, सामाजिक तनाव है, संघर्ष है, निश्चित तौर पर हमें एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा संकट की ओर ही धकेलते हैं। महात्मा गांधी के स्वराज या स्वशासन के और स्वदेशी के माध्यम से उन लोगों को अपने पर्यावरणीय, सामाजिक और राजनीतिक, सांस्कृतिक वातावरण पर नियंत्रित करने का दृष्टिकोण आज के बाजार संचालित पूंजीवादी तरीके के विकास की तुलना में विश्व को एक ज़्यादा संतुलित और पर्यावरणीय मित्र विकास की ओर ज़्यादा सक्षम है ना। महात्मा गांधी के यदि आदर्शों को देखा जाए तो वहीं हमारे पास जो है तो गांधी जी के बताए रास्ते की ओर भी लौटने के सिवा कोई विकल्प भी नहीं है। आखिर टिकाऊ विकास क्या है? ये तो विनाश की ही अवधारणा के साथ प्रकृति और भावी पीढ़ियों के प्रति गांधीवादी नैतिक दायित्व का ही तो मिलाने से ही बना है ना। तो इस प्रकार से यदि इस नैतिक दायित्व के भाव का लोगों और समाजों सरकार द्वारा निर्वहन हुए बिना यदि टिकाऊ विकास का विचार जो है तो वो कभी भी सफल नहीं हो सकता है। इसके बिना आम लोगों के आम संसाधन उनके संरक्षण के लिए जो चल रहे प्रयास है वो केवल कानूनी उपाय के वित्तीय सहायताओं के बूते सफल नहीं हो सकते हैं ना। वे केवल तभी सफल हो सकते हैं जब नैतिक दायित्व की भावना सभी पक्षों की भागीदारी से मजबूत की जाए। इसमें किसी एक व्यक्ति की उस पर ये चीज़ें संभव नहीं है, बल्कि इसको वैश्विक स्तर पर इसको प्रयास करने की ज़रूरत है, तभी इसमें हम प्रभावी कदम उठा सकते हैं। तो बस आज के बस आर्टिकल में बस इतना ही दोस्तों। तो इस आर्टिकल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और लाइक करें। बस धन्यवाद।